हेलो दोस्तों, आज आपके लिए एक बैड न्यूज़ निकल के आ रही है। वो है दोस्तों mobikwik का जो भी डाटा है दोस्तों वो लीक हो चुका है, यानी 9 करोड़ यूजर्स का डाटा है वो लीक हो चुका है जो भी डार्क वेब के जरिए। यानी अब आपका डाटा है वो कहीं पर भी इंटरनेशनली है जो यूज़ किया जा सकता है। तो इससे जो बचने का उपाय है वो हम इस वीडियो में आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स में बताने वाले हैं कि आप किससे है जो कैसे आप इससे बच सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपका जो डाटा लीक हुआ है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले आपको अपने पैसों को बचाना है। आपको पता है कि आप ट्विटर पे भी देख सकते हो और यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हो कि mobikwik का डाटा है वो कैसे लीक हुआ है और कितना हुआ है। यानी 9 करोड़ यूजर्स का डाटा है वो लीक हो चुका है, यानी 900 लाख लोगों का जो डाटा है वो लीक हो चुका है। अब आपका जो डाटा है वो डार्क वेब के जरिए है जो कभी भी यूज़ किया जा सकता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले बचने के लिए आपको सबसे पहला जो उपाय मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ वो आपको क्या करना है। सबसे पहले आपका जो भी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जो भी आपका इस mobikwik अकाउंट में लिंक है जिससे आप पेमेंट करते हैं उसको आपको यहाँ पे अनलिंक कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे जैसे ही उसको अनलिंक कर देते हो तो आपका जो भी यानी आप डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन यदि आपके कार्ड के द्वारा होते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले ओटीपी आएंगे। ओटीपी के द्वारा आप है जो आपके साथ फ्रॉड है वो नहीं हो सकता। इसके अलावा यदि आपका इंटरनेशनली यूज़ किया जाता है आपके डेबिट कार्ड के साथ में तो आपका जो डेबिट कार्ड है उसके साथ में फ्रॉड हो सकता है। जो भी आपका डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड है उसके साथ में फ्रॉड हो सकता है। यानी जब भी आपका कार्ड के साथ इंटरनेशनली यूज़ किया जाता है तो आपके नंबर पे कोई भी ओटीपी है वो नहीं रिसीव होते हैं। जैसे आप अलीबाबा डॉट कॉम हो गया, जैसे ये जो भी विदेशी जो वेबसाइट है चाइनीज़, उन पे आप शॉपिंग करते हो तो आपके डेबिट कार्ड नंबर से डायरेक्टली है जो आपका पेमेंट है वो कट हो जाता है, आपको ओटीपी रिसीव नहीं होते हैं। तो इसी प्रकार से यदि आपका इंटरनेशनली ट्रांजैक्शन होता है तो आपका डायरेक्टली पेमेंट है वो कट हो सकता है। तो इससे बचने का उपाय यही है कि आपको सबसे पहले आपका जो भी डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड इस mobikwik अकाउंट में लिंक है जिससे आप पेमेंट करते थे तो उसको आपको यहाँ पे अनलिंक कर देना है, यानी उसको वहाँ से पेमेंट मेथड है उसको हटा लेना है, डिलीट कर देना है। उसके बाद में आपको जो भी आपका debit card credit card link था उसका आपको यहाँ पे अपने मोबाइल में जो भी नेट बैंकिंग यूज़ करते हो अथवा जो भी आप यूज़ करते हो, जैसे एसबीआई में योनो एसबीआई यूज़ करते हो, जो भी आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हो उसमें आपको इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। उस ट्रांजैक्शन को आपको यहाँ पे ऑफ कर लेना है ताकि आपका इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन यदि ऑफ हो जाता है तो आप है जो काफ़ी हद तक बच सकते हो। यानी यदि आपका डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन होता है, डोमेस्टिक कोई फ्रॉड होता है तो आपको ओटीपी रिसीव होंगे। ओटीपी आप यदि आप शेयर नहीं करते हो तो आपके साथ फ्रॉड होने का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। तो इससे आप है जो बच सकते हो। दूसरा कारण ये है दोस्तों, आपको यहाँ पे जितने भी आपने डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड आप यूज़ करते थे mobikwik अकाउंट में, उनको आपको यहाँ पे उनकी जो लिमिट थी वो आप है जो अपने इंटरनेट बैंकिंग और आप जो भी इसका जो मोबाइल बैंकिंग का एप्लीकेशन आप अपने मोबाइल में यूज़ करते हो उनमें आपको अपना जो लिमिट है वो थोड़ा कम कर लेना है। यानी आपको जो लिमिट कम कर लोगे तो हो सकता है आपको यहाँ पे ज़्यादा भारी नुकसान ना हो सके। तो इसके लिए आपको जो भी लिमिट है वो कम कर लो, एक बार दो हज़ार, हज़ार, दो हज़ार जितना हो सके कम कर लो और आपको यहाँ पे जो है इंटरनेशनली आपको यहाँ पे नुकसान नहीं होगा, क्योंकि आपका डेबिट कार्ड यदि आप अनलिंक कर दोगे तो आपका इंटरनेशनली जो भी कोई बिना ओटीपी के है जो आपके साथ है जो फ्रॉड नहीं कर सकता है। तो इस प्रकार से आप इनको यूज़ करके और आप अपना जो डेबिट कार्ड और इनका जो भी डेटा है वो अनलिंक कर दीजिएगा। और भविष्य में भी आप यह भी ध्यान रखिए, क्योंकि आज mobikwik के साथ ये हुआ है, डाटा लीक हुआ है, तो और किसी के साथ भी हो सकता है, यानी अमेजोन जितने भी एप्लीकेशन है किसी के साथ भी ये हो सकता है। तो आपको यहाँ पे जो आप जैसे पेमेंट मेथड ऐड ऐड करते हैं टाइम के चक्कर में, तो आपको यहाँ पे उसको नहीं करना चाहिए। आपको यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है तो आप है जो करके और उसी समय पे पेमेंट करना सीखिए, इससे आप है जो फ्रॉड से बच सकते हैं। हो सकता है क्योंकि दोस्तों आज mobikwik का अन्य भविष्य में कोई भी हो सकता है, तो आपको यहाँ पे अमेजोन पे, जैसे अमेजोन हो गया, पेटीएम हो गया, किसी भी प्लेटफॉर्म पे यदि आप अपना डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जो भी ऐड करके रखते हो तो उसको आप है जो ऐड करके मत रखिए और आप है जो जब भी आप पेमेंट करते हो उसी समय अपना कार्ड नंबर यूज़ करिए और बाद, बाद में है जो उसे डिलीट कर दीजिएगा। और एक मैं आपको यहाँ पे एक जो यूज़फुल चीज़ आपको और बता दूँ, यदि आप कहीं पर भी यूज़ करते हो तो आपको अपना प्राइमरी बैंक अकाउंट है वो कहीं पर भी यूज़ नहीं करना चाहिए। जैसे मैं यूज़ करता हूँ तो मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक है वो सबसे पहले मैं यूज़ करता हूँ, जो प्राइमरी बैंक है उसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ। जैसे पेटीएम पेमेंट बैंक यूज़ करते हैं तो उसमें यदि आपको कोई भी ट्रांजेक्शन्स करना पड़े तो आप जो अपने प्राइम जो भी आपका मेन अकाउंट है उसमें से आप बैंक पेटीएम पेमेंट बैंक में पैसा ट्रांसफ़र कर लो जितना आपको यहाँ पे कार्ड से ट्रांजेक्शन्स करना है, तो उस हिसाब से आप है जो पैसा ट्रांसफ़र करके और आप उस कार्ड को है जो यूज़ कर लीजिए, ताकि आपको यहाँ पे भविष्य में कोई भी लॉस हो रहा है तो उससे आप है जो बच सको। यानी आपके अकाउंट में पैसे नहीं होंगे तो आप है जो अपने नुकसान से है जो बच सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका जो डाटा लीक हुआ है उसको आपको यहाँ पे कोई भी आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि आपका यहाँ पे हो जाएगा कुछ, कोई ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन आपके लिए ये थोड़ा सेफ है, आप भी अपना जो है ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से हो सकता है आप भी यहाँ पे ट्विटर पे बहुत सारे देख सकते हैं कि आप जैसे ही mobikwik data leak यहाँ पे सर्च करोगे तो बहुत सारे आपको यहाँ पे ट्वीट आए हुए आपको यहाँ पे आज मिल जाएंगे, जिसमें आप देख सकते हैं कि mobikwik का डाटा है वो लीक हो चुका है। और ये बात है जो रियल है, बिल्कुल में mobikwik का डाटा है वो डार्क वेब के जरिए लीक हो चुका है। अब है जो वो इंटरनेशनली जो हैकर होते हैं उनके पास डाटा जाएगा तो वो ऐसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हम आज जो इसके लिए जो हम बच सकते हैं जो हमने इस video में आपको यहाँ पे बताया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना ध्यान रखिए और ख्याल रखिए। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए video के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।